नमस्ते है जी, मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, कल Akshaya Tritiya है, हर साल होता है और Akshaya Tritiya को बहुत ही शुभ माना जाता है कोई भी नई चीज़ को अपने जीवन में लाने के लिए, चाहे वो ज्ञान हो, चाहे वो कोई धन हो, चाहे वो कोई गाड़ी हो, कोई किताब हो, चाहे धन से जुड़ा हुआ कोई चीज़ हो, कुछ भी हम अपने जीवन में नया लेकर आते हैं या कोई रिश्ते हो, तो Akshaya Tritiya को बहुत शुभ दिन माना जाता है। Akshaya Tritiya के नाम को अगर हम समझते हैं तो अक्षय का मतलब होता है अक्षय, वह जो क्षय नहीं होता, जो खराब नहीं होता। हम्म? अक्षय कुमार, अक्षय खन्ना, रावण के पुत्र अक्षय, इन सब का नाम यही सोच समझ के रखा गया है। अक्षय मतलब कि जो क्षय नहीं होता। अक्षय पात्र आपने सुना होगा, अक्षय पात्र एस्कॉन टेम्पल की एक शाखा है अक्षय पात्र, जहाँ खाने की व्यवस्था होती है, जो मेगा किचन कहा जाता है जिसे, जो पूरे आ, हर जगह खाना सप्लाई करते हैं, बच्चों को खाना सप्लाई करते, खाना खिलाते हैं। तो अक्षय पात्र भी उसका नाम इसलिए रखा गया जहाँ कभी खाना खत्म नहीं होता। हुँ? पहले हम ये समझ लेते हैं कि Akshaya Tritiya में ऐसा क्या-क्या हुआ था, मैथोलॉजी को हम जान लेते हैं। हाँ, हमारे जो दर्शन और हिंदू शास्त्रों में जो बताए गए हैं कि Akshaya Tritiya में ऐसी ऐसी बातें हुई हैं, ताकि आपका जो विश्वास है Akshaya Tritiya को लेकर के और प्रबल हो जाए, क्योंकि हमें प्रमाण चाहिए होता है ना कहीं ना कहीं। तो कुछ रेफरेंस मैं आपको देना चाहूँगा, है ना। तो जैसा कि Akshaya Tritiya को ही हमारे जीवन में गंगा नदी, माता देवी गंगा का, गंगा मैया स्वर्ग से उतरी थी, भगवान शिव के जटाओं में समा करके फिर वो आई थी। गंगा मैया ही सबसे पहले मेरे मुंह में इसलिए आए क्योंकि ये जो शर्ट है, पहली बार आप देख रहे हैं कि मैं किसी और कलर का शर्ट पहना हूँ इस चैनल में। हमेशा मुझे आप एक ही परंपरागत मेरे शर्ट को पहनने हुए देखे थे कि मैंने ऋषिकेश से गंगा नदी के घाट से तट से ही खरीदा था, तो इसलिए सबसे पहला लाइन वही निकला। तो गंगा मैया Akshaya Tritiya को ही पृथ्वी में आई थी। और दूसरा, चारों युग जिसे हम कहते हैं, चारों युग की शुरुआत आज के दिन से ही हुई है। जब भी एक युग समाप्त होता है और नया युग शुरू होता है, वो Akshaya Tritiya के दिन को ही लेकर के माना गया है आज तक शास्त्रों में कि नया युग इस दिन से ही शुरू होगा। जैसा कि आप लोगों को मैंने कुछ समय बताया था कि अभी मैं कलारीपयट्टू का अभ्यास कर रहा हूँ, वो फिजिकल के साथ साथ मेंटल ट्रेनिंग भी है, जिसे कुंग फू जिससे विकसित हुआ है, इंडियन मार्शल आर्ट जिसे कहते हैं, इंडियन मार्शल आर्ट के नाम से जिसे जाना जाता है कलारीपयट्टू, जिसमें हम शरीर को भी शक्तिशाली बनाते हैं और मन को भी शक्तिशाली बनाते हैं। तो मेरे गुरुओं ने हमें जो हमें बताया था कलारीपयट्टू के, जो हमारे गुरुओं ने बताया था कि कलारीपयट्टू के जो पहले गुरु थे वो थे भगवान परशुराम।
भगवान परशुराम का जन्म भी अक्षय तृतीया के दिन ही हुआ था। भगवान सूर्य ने युधिष्ठिर को, पांचों पांडवों के सबसे बड़े भाई थे युधिष्ठिर, उन्हें अक्षय पात्र भेंट किया था आज के ही दिन, जिसमें हमेशा अनाज भरा होता है, कभी उसमें भोजन खत्म नहीं होता। इसके साथ एक और स्टोरी है कि आज ही के दिन सुदामा कृष्ण से मिले थे। मित्रता की एक अनूठी कहानी, जहां आज सुदामा से कृष्ण मिले और सुदामा के जीवन में सब कुछ बदल गया, सुख समृद्धि शांति सब आ गए। तो भगवान कृष्ण का भी आशीर्वाद सुदामा को आज के दिन ही प्राप्त हुआ था। गौ माताओं की भी माता कामधेनु, माता कामधेनु आज के दिन ही प्रकट हुई थी इस संसार में। और माता कामधेनु के बाद एक सबसे बड़ा रेफरेंस ये कि कुबेर जी महाराज, जिनकी कुबेर कुंजी लेकर के हम अपने जीवन में बहुत कुछ लेकर आ चुके हैं, जिसके बारे में आपने कई बार देखा समझा है। कुबेर जी महाराज देवता, कुबेर देवता जो हैं, यक्ष, कुबेर देवता नहीं रहे, यक्ष रहे, लेकिन उन्हें धन का देवता माना गया है। कुबेर यक्ष राज कुबेर जो है, उन्हें आज के ही दिन सभी देवताओं ने मिलकर पूरे खजाने का, देवताओं के जो पूरे धन संपत्ति है उनका खजांची, उनका उनका रख रखवाला, उनका देवता घोषित किया। आज के दिन उन्हें ये पद प्राप्त हुआ था। तो ये कुछ रेफरेंसेस हैं जिससे हम मान सकते हैं, जान सकते हैं कि अक्षय तृतीया कितना शुभ होता है। आज के दिन, मतलब अक्षय तृतीया के दिन किया हुआ कोई भी दान आपके जीवन में फलेगा, चाहे आप कैसे भी मंशा से करो, बेमन से भी उठा के कोई दान कर रहे हो तो भी फलेगा। बाकी समय में ऐसा होता है ना कि सच्चे मन से दान करो, आ, या दान करने के टाइम हिसाब मत करो। दान करने के समय अगर आप आ, अभी अक्षय तृतीया में स्वार्थी होकर के भी दान करेंगे ना कि इसके बदले मुझे शायद वो मिल जाएगा, उसके बदले मुझे शायद वो ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, तो भी आपको फलेगा। तो अक्षय तृतीया देने का, अक्षय तृतीया में दान करने का मतलब असल में प्राप्त करना होता है। तो अक्षय तृतीया में दान जरूर कीजिएगा। तो चलिए इतनी सारी बातों को समझने के बाद ये जान लीजिए कि ऐसा आज के दिन में क्या करें, अक्षय तृतीया के दिन में ऐसा क्या करें कि जीवन में धन संपत्ति की वृद्धि हो, सुख समृद्धि की वृद्धि हो। तो आज मैं तीन उपाय आप लोगों को बताने वाला हूँ जो अक्षय तृतीया में आप कर सकते हैं, करना ही चाहिए। और आज के दिन से करेंगे या कल के दिन से करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, करिए ज़रूर, जिससे आपके जीवन में बहुत फलेगा, ये बहुत फलेगा ये उपाय आपको। पहला उपाय धन के लिए, धन को अपने जीवन में खींचने के लिए जो अक्षय तृतीया में आप कर सकते हैं, पुराने समय में अक्षय तृतीया के टाइम पे जो हमारी दादी नानियाँ हुआ करती थी, वो धान के बोरी में, मतलब चावल के बोरी में या गेहूं के बोरी में, अनाज के बोरी में पैसों को छुपाया करती थी अक्षय तृतीया को। क्यों? ताकि वो धन और वो अनाज से जो ऊर्जा पैदा होगी वो हमारे जीवन में धन धान्य की वृद्धि करेगी। धन धान्य, धान्य मतलब चावल, खाना, है ना, वो वृद्धि करेगी। तो वही परंपरा को हम इस बार भी दोहरा सकते हैं, दोहराएंगे। कैसे दोहराएंगे? अब हमारे आज के समय में तो ऐसा कोई बोरे बोरे तो धान हमारे यहाँ होते नहीं, चावल अनाज होते नहीं हैं। पाँच किलो, छः किलो, दस किलो के डिब्बे में हम अपने लिए अनाज रखते हैं। तो वही परंपरा को हमें दोहराना है। एक दस का नोट लेना, दस का ही लेना, बीस का नहीं, सौ का नहीं, सौ का भी ले सकते हैं क्योंकि सौ का भी काउंटिंग एक ही होता है, लेकिन दस सबसे अच्छा है। दस का नोट लीजिए क्योंकि दस में जो वन ज़ीरो वन होता है तो एक सबसे शुभ अंक मानेंगे हम, मानते हैं हम न्यूमरोलॉजी में, जो हमारे लिए सूर्य का अंक होता है। ऐसा एक दस का नोट ले लेंगे, ऐसा एक अनशेप्ड पेपर ले लेंगे जिसका कोई शेप नहीं होता, ठीक है, एकदम कटेड मत लेना, एकदम प्रॉपर रेक्टेंगल चौकोन ऐसा काटना नहीं, एक अनशेप्ड पेपर लेना। इससे आप और इसमें कुछ लिख देंगे, जैसे परमात्मा को बहुत धन्यवाद दे सकते हैं आप, जीवन में सुख समृद्धि धन धान्य की पूर्ति के लिए धन्यवाद भाव में लिखना कि मेरे जीवन में ऐसी ऐसी चीज़ें हो गई है, धन बहुत प्रगति आ गई है, धन आ गया है, ऐसे कुछ विशेष आप लिखना। दस का नोट उसमें रखना और अपनी तरफ इस तरह से फोल्ड करना, इस तरह से पूरी तरह से इसको फोल्ड कर लेना और अपने माथे में रख करके अपने विश को दोहराना और चावल के डब्बे में उसे छिपा देना। फिर कभी मत देखना कहाँ गया, क्या हुआ, कैसा हुआ, कभी मत देखना। और आप ये ऐसा उपाय है ना किसी के लिए भी, चाहे कर्म आपके कैसे भी रहे हों, जीवन में धन आएगा ज़रूर, धन आएगा ज़रूर। इसलिए क्योंकि अब धन आएगा तो अपने कर्मों को भी शुद्ध करने के लिए कर्म शुद्धि प्रार्थना करना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि ना धन आएगा तब भी सुख लेके नहीं आता कई लोग, क्योंकि कर्म खराब रहते हैं। तो क्योंकि अब धन आ रहा है तो उसे भोग सके, है ना, भोग सके। भाई आपके कर्म अगर अच्छे नहीं होंगे ना बेटा, तो धन आ भी जाएगा तो आपका परिवार सुख भोगेगा, आप नहीं भोग पाओगे, आप फंसे रह जाओगे। तो कर्म शुद्धि के लिए प्रार्थना शुरू कर देना, क्षमादान प्रार्थना शुरू कर लेना, ताकि आप अपने आए हुए धन को भोग सकें, उसके सुखों को भोग सकें। ठीक है, एक उपाय ये हो गया। दूसरा उपाय सुन लीजिए, क्योंकि ये दूसरा उपाय उनके लिए जिनके घर में ऑलरेडी धन है, धन संपत्ति है। पहला उपाय तो वो था जिनको अभी धन चाहिए और चाहिए। दूसरे लोगों के लिए एक उपाय है कि घर में धन संपत्ति है लेकिन उस संपत्ति के लिए कलेश हो रहा है, घर में सुख शांति नहीं है, तबीयत तबीयत ठीक नहीं रहता है, बीमारियां रहती है, झगड़े रहते हैं, मान सम्मान को लेकर, धन संपत्ति को लेकर झगड़े रहते हैं। तो उनके लिए एक बहुत ही प्यारा उपाय है, उनको एक कांच का डब्बा लेना। ये तो खैर प्लास्टिक का मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ।
कांच का ऐसा एक पात्र लेना पहला। दूसरा लेंगे एक पीले रंग का पेपर। पीले रंग का पेपर नहीं मिलता है, पीले रंग के पेपर को बनाते हैं हम हल्दी लगा करके, गीले हल्दी को अपन मल लेंगे, पीले रंग का पेपर बन जाएगा। एक ले लेंगे तेज पत्ता, ठीक है, तेज पत्ता जो खाने का तेज पत्ता होता है वो ले लेंगे, ठीक है। और एक ले लेंगे चांदी का सिक्का, छोटा सा बड़ा जो भी है आपके पास चांदी का सिक्का घर में होगा ले लेंगे। अब इस पात्र को थ्री फोर्थ यहाँ तक है ना, चार में से तीन हिस्से को शहद से भर देंगे और एक जो चांदी का सिक्का है वो इसमें डाल देंगे, ठीक है। चांदी का सिक्का डाल दिया, शहद और चांदी मिक्स हो गया, ओके। अब जो पीले रंग का पेपर है उसमें अपने घर के छह सदस्यों का नाम लिखेंगे, छह ही लिखना। वह छह सदस्य जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे बड़े हो सकते हैं, दादा दादी, नाना नानी, ताऊ ताया, ठीक है, या फिर उन सदस्यों का नाम लिखना जिनकी वजह से घर में प्रॉब्लम हो रही है, क्लेश हो रहा है, जिन लोगों में आपस में झगड़े हो रहे हैं, परेशानियां हो रही हैं, तो वो छह ही होते हैं, सात नहीं होते कभी, है ना। सबसे प्रमुख या जिनकी जिनसे प्रॉब्लम हो रही है, जिनको प्रॉब्लम हो रही है, उन छह सदस्यों का नाम लिखना पीले रंग के पेपर में। पेपर को फोल्ड करना ऐसे, वही जैसा कि बताया, अपनी तरफ ऐसे फोल्ड करना, ठीक है। उस पेपर को भी उसमें डाल देना, ठीक है। फिर लेंगे तेज पत्ता। तेज पत्ता में मार्कर पेन से आप लिख लीजिएंगे, हरे रंग के मार्कर पेन से लिखें सबसे अच्छा, शुभ लाभ। और उस तेज पत्ते को ऐसे सीधे डुबा देना शहद में, वो ऐसे घुसेगा, ठीक है। और आप देखोगे तो दिखेगा भी शुभ लाभ लिखा होगा। तो कागज में उन सदस्यों का नाम हो गया, चांदी हो गया और तेज पत्ता हो गया, और उस ढक्कन को लगा दीजिए। और Akshaya Tritiya की रात को, चाहे आज की रात को करें चाहे कल की रात को भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। पूरी रात इसको रख दीजिए भगवान जी के पास, लक्ष्मी माता के आसपास, जहाँ पूजन कक्ष है वहाँ रख दीजिए, पूरी रात रख देंगे, ठीक है। और जैसे ही पूरी रात बीत गई, अगले दिन अपने घर के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में ऐसा कोई टेबल वेबल बढ़िया सजावट सा कुछ ले लीजिए और वहाँ उसको रख दीजिए, ठीक है। रख करके ऐसे लाल कपड़े से ढक दे ताकि कोई देखे ना, देखता भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ढक करके उसको ऐसे सजा दीजिए, लाल कपड़े से ढक दिया, उसके ऊपर ऐसे भगवान की प्रतिमा रख ली, गणेश जी का प्रतिमा रख लिया, आप ऐसे मनी प्लांट वगैरह से सजा लिए, हाँ कुबेर कुंजी लिया है तो उसको उसके ऊपर रख दिया ताकि अच्छा भी दिख जाए। आ, ऐसे श्री यंत्र वाला पिरामिड लिया उसमें रख दीजिए, सजा दीजिए। ये सब क्योंकि धन आकर्षित करने वाली चीज़ें हैं, रख दीजिए, सजा दीजिए और देखेंगे कि जीवन में धन संपत्ति भी आएगा और सुख समृद्धि भी आएगा, सेहत स्वास्थ्य घर का अच्छा होने लग जाएगा। हम्म, जैसे ये गोमती चक्र है, गोमती चक्र अक्षय तृतीया में कुछ तो ऐसा ले ही लेना बेटा, भले घर आए चार दिन पाँच सात दिन बाद घर आए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लेना जरूर, चाहे छोटा श्री यंत्र हो, हम्म, बड़ा पिरामिडल, पिरामिड वाला जो श्री यंत्र है वो ले सकते हैं, गोमती चक्र ले सकते हैं, पायराइट ब्रेसलेट, पायराइट क्रिस्टल्स ले सकते हैं, पायराइट के पत्थर ले सकते हैं। कुछ तो ऐसा लेना जो मनी को, धन को आकर्षित करता है। और जिन लोगों के पास अभी व्यवस्था नहीं है तो वो घर में मनी प्लांट लेकर के आए, ठीक है। मनी प्लांट पर भी एक अच्छा वीडियो बना दूंगा मैं कि कैसे कहाँ से लाना उचित होता है। अभी फ़िलहाल आप खरीद के भी ला लेंगे, किसी से मांग कर भी ले आएंगे, घर में लाके मनी प्लांट पानी में डाल के उगा लें, घर के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में रख लें, कुछ नहीं तो एटलीस्ट वो ज़रूर करना। गाय को आलू खिलाना, घर का घर में जाओ आलू निकालो, दो तीन आलू गाय को खिलाओ। सफ़ेद कलर की मिठाइयाँ छोटे बच्चों को दान कर खिलाओ, ठीक है, जो गरीब बच्चे होते हैं सफ़ेद कलर की मिठाइयाँ जैसे पेड़े होते हैं, चमचम होते हैं, ज़रूर खिलाओ। कोई भी ऐसा दान, मंदिर जाओ, एक एक रुपये दो दो रुपये का सिक्का भी आप गरीबों को दान कर सकते हो, दस दस का नोट दान कर सकते हो, कर लो, बहुत फलता है। पापी मन से भी करोगे तो बहुत फलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अक्षय तृतीया में आपके काम आने वाली हैं। और जैसा कि मैंने कहा था कि तीन उपाय बताऊंगा, तीसरा उपाय है चेक। अपने चेक में अपने लिए कुछ अमाउंट लिख करके आपको रखना है, उसके लिए पूरा डिटेल वीडियो बना है जो कि जिसका लिंक आपको यहाँ मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसके बाद वो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, उस वीडियो को देखना ताकि डिटेल समझ में आ जाए कि चेक के साथ हमें क्या करना है। ये सारी चीज़ें चेकबुक में आप कर सकते हैं। तो तीन उपाय मैंने बताया अक्षय तृतीया के लिए जो कि आपको करना है, और करिए और अपने जीवन को सुखी बनाइए। आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। तो मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।